इस पर्टिकुलर वीडियो में हम नॉबल प्राइज से रिलेटेड सारे चीज़ों को हम इस पर्टिकुलर वीडियो में समझने की कौशिश करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में हम नॉबल प्राइज से रिलेटेड जो डिसकेशन करेंगे उसका तीन डाइमेंशन या तीन एंगल होगा फर्स्ट डाइमेंशन की 2019 में किन-किन लोगों को नॉबल प्राइज मिला है और किस काम के लिए मिला है इस पर्टिकुलर लेक्चर में यान इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर में हम दो पर्ट इस 2019 में किसे मिला and some static facts related to Nobel Prize ये डिसकस करेंगे and next वीडियो में हम इंडियन्स के बारे में कौन से इंडियन्स को Nobel Prize मिला है वो डिसकस करेंगे चलो, we start with our discussion 2019 में Physics के लिए Nobel Prize मिला है 2019 का Physics का Nobel Prize मिला है James Piblis को, Michael Mayer को और Didier Quizler को James Piblis कोस्मोलोजिस्ट है, Canadian American citizen है और Michael Mayer और Didier Quizler को देखेंगे तो वो Swiss citizen है Basically, हमारा objective है इन लोगों का नाम याद करना Because exam के दिन आपको ये नाम याद होना चाहिए We all know that exam is nothing but a recall of memory मतलब exam के दिन आपको किसी भी तरीके से याद रहना चाहिए याद आना चाहिए तो उसलिए मैंने एक छोटा सा ट्रिक याँ पर adopt किया है जिसमें इन लोगों के नाम को, कुछ particular इन लोगों के जो शब्द है नाम का उसे red में लिखा है जो red में लिखा है आप बस वोई याद करिया, आपको याद हो जाएगा For example, जैसे हम कहेंगे James Mayer और Didier को Physics का 2019 का Nobel Prize मिला है अब इनका काम क्या है, किस काम के लिए इने मिला तो इनों ने एक concept को evolve किया, एक develop किया, एक understanding develop किया कि कैसे Big Ben theory के बाद, Big Ben explosion, something 13.7 billion years ago एक बहुत बड़ा explosion हुआ था, जिसे हम Big Ben explosion कहते है उस Big Ben के बाद universe कैसे create हुआ, universe कैसे create होता गया, evolve होता गया तो उन सारे study को, उन सारे concept को, उन सारे चीजों को इन तीनों ने समझा है और study किया कि कैसे evolution of universe हुआ after Big Ben तो इसी work के लिए इन तीनों को, that is James Mayer और Didier को Physics का Nobel Prize मिला है Now Chemistry का Nobel Prize, Chemistry का Nobel Prize किसे मिला है तो 2019 का Chemistry का Nobel Prize तीन लोगों को मिला है वो तीन कोन है, Akira, Yoshino, Japan के, Stanley, Withingham, ये UK के थे और अब भी फिलाल USA में है, तो इनने USA से चोड़ी है, इन लोगों का citizenship इतना important नहीं है John, Good Enough, ये तीन लोग, Akira, Yoshino, Stanley, Withingham, and John, Good Enough ये तीन को मिला है Chemistry का, 2019 का Nobel Prize अब इनके नाम को कैसे याद किया जाए, तो Akira and Stanley are Good Enough इन तीनों को मिला है Chemistry का Nobel Prize, काम क्या है, तो बैटरी आज जितना भी हम बैटरी यूज़ करते हैं, mobile phone में, and different other products में जो भी हम बैटरी का यूज़ करते हैं, ये बैटरी, lithium iron का है तो lithium iron के इस बैटरी को develop करना, और उसमें improvement करने के लिए ये तीनों लोगों को Chemistry का Nobel Prize मिला है Then Medicine के field में, Medicine के field के Nobel Prize को हम ये भी कहते हैं Medicine में जब मिलेगा तो हम Physiology भी कहते हैं, तो Physiology 2019 का या Medicine के 2019 का Nobel Prize किसे मिला है, तो वो तीन लोग है William Kellyn को है, USA के William Kellyn, then we have Greg Semenza, USA के and Peter Ratcliffe, Britain के, इन तिनों के नाम को कैसे याद किया जाए तो William, Semenza को हिंदी वाले एक शब्द बना दिजे, से मानजा William से मानजा Peter, तो William पता समझा रहा है, तो आप बोल रहे है William से मानजा Peter, तो William से मानजा Peter, इनने Medicine के लिए मिला है William से मानजा Peter को, तो Medicine के फिल्ब में इननों ने किया क्या तो इननों ने एक study किया है, और समझा है कि कैसे, हमारा जो body का cell है वो surrounding में oxygen जो available है, उसे sense करता है और उसके accordingly अपने आपको adopt कर लेता है, adapt करता है उस surrounding के accordingly तो हमारा cell कैसे sense करता है and adapt करता है itself according to oxygen, available oxygen तो ये study से होगा क्या, ये study future में cancer treatment में बहुत help करेगा, ये माना जा रहा है तो इसलिए इस particular study के लिए इन तीन लोग William से मेंजा Peter को Medicine का Nobel Prize दिया गया 2019 का Economics का Nobel Prize मिला है अभिजीत बैनर जी को, उनकी wife Esther Duflo को और Michael Kramer को तो अभिजीत बैनर जी Indian American citizen है, पहले इंडिया के citizen थे कलकता उनिवरसिटी से और जवालार नेरू उनिवरसिटी JNU से उन्होंने studies किया आगे चलके अमेरिका चले गए, further study अमेरिका में किया और वहीं के citizen भी बन गए उनकी wife Esther Duflo ये बैरक उबामा की chief advisor में से एक थी तो अभिजीत बैनर जी, Esther Duflo और Michael Kramer को मिला है Economics का 2019 का Nobel Prize इनका work क्या है, तो elevation of global poverty, global poverty को कैसे खतम किया जाए, इससे related economic concept को इन्होंने develop किया है Then we have peace के लिए, 2019 का Nobel Peace Prize मिला है, अभी एहमत को, he is the prime minister of utopia utopia के prime minister है, अभी इन्होंने काम क्या किया, तो utopia और उसका एक neighboring country है, that is Eritrea Eritrea और utopia के बीच में 20 years से एक hostility था, जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में hostility है तो ये utopia और utopia के बीच में 20 years से hostility था, जिसे अभी एहमत ने खतम किया है, end कर दिया इस hostility को एक negotiation develop करके, इसलिए उन्हें मिला है 2019 का Peace Prize अब literature के field में किसे मिला है, तो देखिए literature के field में दो जन को मिला है, लेकिन एक को 2018 का मिला because 2018 में क्या हुआ था, कि जो academy, nobel के लिए recommendation देती है कि किसे मिलेगा, उस academy में क्या हुआ था, कि sexual harassment का, sexual assault का case है था और जिसके उस साल, last year, literature के field में nobel prize किसी को नहीं मिला था, तो वो last year का nobel prize इस समय दिया गया है Olga Tokarchar को, Olga Tokarchar जो Poland की है, उन्हें 2018 का nobel prize for literature दिया है और 2019 का Peter Henke को दिया है, Peter Henke Austria के है Olga को मिला है उनके book flight के लिए, और Peter Henke को मिला है उनके book the sorrow beyond dreams के लिए तो ये book का नाम याद रखेगा, कौन से year के लिए मिला है, और किसे मिला है, और कौन से country को they belong कर रहे है ये आपको याद रखना है, ठीक Now something about nobel prize, nobel prize देता कौन है, तो nobel prize एक foundation है, जिसका नाम है nobel foundation ये nobel foundation देता है nobel prize लोगों को और ये prize देने का सिलसला शुरू हुआ था, 1901 में, 1901 से लेकर आज तक nobel prize हर साल लोगों को दिया जाता है और ये दिया जाता है nobel foundation के तुरू Nobel foundation, nobel prize देता है कुछ particular fields में, जैसे physics, chemistry, economics, medicine और literature का field एह हुआ, साथ में peace के field में यानि ये total 6 field है जिसमें nobel prize दिया जाता है, physics, chemistry और economics में किसे दिया जाएगा ये recommend करता है Royal Swedish Academy of Science, medicine में किसे दिया जाएगा, ये recommend करता है Carolin's का institute और literature में किसे दिया जाएगा, ये recommend करता है Swedish Academy पीस में किसे दिया जाएगा, पीस के field में किसे nobel prize दिया जाएगा, ये recommend करता है एक committee, five members की committee, जिसे बनाया जाता है, जिसे elect किया जाता है, नौरगेवियन पार्लेमेंट के दुरू, यानि नौरवे का जो पार्लेमेंट है जिसे हम starting भी कहते है, वो एक committee को constitute करता है, और वो committee के recommendation पे जिससे भी का जाता है, उसे nobel prize, nobel foundation के दुरू दिया जाता है जिनने भी physics, chemistry, economic, medicine या literature के field में दिया जाना है, तो उन्हें दिया जाता है Stockholm, Sweden में Sweden में एक जगह है Stockholm, वहाँ पर उन्हें price distribute किया जाता है, वेरस peace के field में अगर किसी को nobel दिया जाएगा, तो उन्हें दिया जाता है Oslo में Oslo कहाँ पर है, तो Norway में, Norway में एक जगह है Oslo, यहाँ पर peace का nobel price दिया जाता है, ठीक Now, nobel foundation के बार में कुछ और चीज़, ये nobel foundation को constitute किया गया था 29th of June 1900 में किसके इक्छा पर तो Alfred nobel नाम के एक वेक्ती थे, जिन्होंने dynamite को invent किया था वो नहीं के पास जितना भी fund ढूंड था, वो ये देना, use करना चाते थे, उन वेक्तियों को देने के लिए या scholarship के तौर पर या फिर identify करने के लिए, जिन्होंने human society के लिए कुछ अच्छा किया या किसी particular social या science के field में, या peace के field में, कुछ और कुछ, you know, outstanding work perform किया है तो Alfred Nobel के ही last will के basis पर इस Nobel Foundation का, को constitute किया गया था, इसके constitute किया गया है on 29th of June 1900 और इसका headquarter है Sweden के stock home में, तो इस particular lecture में, इस particular video में, हमने दो part, that is part 1 which is related to who received Nobel in the year 2019, and next part 2, यह part 2 related है about Nobel Prize कि Nobel Prize से related कौन से field में दिया जाता है, कब कौन देता है, कब उसे constitute किया गया था, कहां दिया जाता है सम basic static facts related to Nobel Prize, इस next video में हम देखेंगे कौन कौन से Indians है, जिने Nobel Prize मिला है I hope this video was helpful to you, और मैं आपसे recommend करूँगा, कि आप जो भी सुन रहे हैं, इसका खुद का अपना notes बनाईए, notes बना कि उससे systematic तरीके से लिखिये You can see, बहुत सारे exam में Nobel Prize से related exams में पूछा गया है, और यह आपको बहुत ही helpful होगा If you like the video, please share and subscribe to my channel, thank you and have a nice day